Hello friends, welcome to target study zone. आज के इस वीडियो में दो चर वाले रैखिक समीकरण को विलोपन विधि से हल करना सीखेंगे। जैसे मैट्रिक बोर्ड परीक्षा में हर साल एक न एक क्वेश्चन समीकरण से पाँच नंबर में फिक्स रहता है। जैसे कोई सा भी विधि से वो पूछ सकता है, विलोपन विधि, तुलनात्मक विधि या प्रतिस्थापन विधि या वज्र गुणनखंड विधि, कोई सा भी विधि से पूछ सकता है। मान लीजिए अगर विलोपन विधि से पूछ देगा, इस वीडियो में समीकरण को विलोपन विधि से हल करना सिखाएंगे और इस क्वेश्चन को ऐसे बनाएंगे कि जैसे इसी तरह सेम टू सेम अगर एग्जाम में बना दिया जाए तो पूरा पाँच में पाँच नंबर मिल जाएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे यहाँ एक क्वेश्चन है, three x plus two y बराबर ग्यारह, two x plus three y बराबर चार, यानी समीकरण एक ये है, समीकरण दो ये है। तो चलिए लिख लेते हैं, समीकरण एक ये हो गया और समीकरण दो ये हो गया। ठीक, यहाँ समीकरण को विलोपन विधि से हल करना है, इसको विलोपन विधि से हल करना है। विलोपन विधि का मतलब क्या हुआ, विलोपन का अर्थ ही होता है विलुप्त हो जाना, यानी एक्स या वाई दोनों में से एक को विलुप्त करना है। मान के चलिए अगर एक्स वाला टर्म को काट देते हैं यानी गैप कर देते हैं तो वाई का वैल्यू आएगा, और वाई वाला टर्म को अगर गैप कर देते हैं, काट देते हैं तो क्या आएगा, एक्स का वैल्यू आएगा। यहाँ थ्री एक्स है, यहाँ टू एक्स है, बराबर नहीं है, बराबर करने के लिए कुछ ना कुछ तो करना होगा। यहाँ भी ये दोनों बराबर नहीं है, तो चलिए हम इसको बराबर कर दें। इसको बराबर करने के लिए क्या करना होगा, अगर ऊपर में दो से गुना कर देते हैं तो ये सिक्स एक्स हो जाएगा, और नीचे में तीन से गुना कर देते हैं तो कितना हो जाएगा, ये भी सिक्स एक्स हो जाएगा। यानी ऊपर में दो से गुना करेंगे और नीचे में तीन से गुना करेंगे तो बराबर हो जाएगा। जब बराबर होगा तो एक्स टर्म जब बराबर हो जाएगा तो एक्स को काटा जा सकता है। तो चलिए इसमें गुना करते हैं। जैसे यहाँ समीकरण एक में दो से गुना करेंगे, ठीक, और समीकरण दो में तीन से गुना करेंगे। तो समीकरण एक में दो से गुना करके यहाँ लिख लेते हैं, क्या हो जाएगा, six x plus four y बराबर ट्वेंटी टू यानी बाईस हो गया। ठीक, अब दूसरा का समीकरण को क्या करेंगे, तीन से गुना करेंगे, दूसरा का समीकरण को तीन से गुना करेंगे, क्या हो जाएगा, दो तिहाई सिक्स एक्स ये भी हो जाएगा और प्लस है तो प्लस दे दिए, तीन तिहाई नौ वाई हो जाएगा और बराबर चार में तीन से गुना होगा तो कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। ठीक, इसको समीकरण तीन मान लेते हैं और इसको समीकरण चार मान लेते हैं। अब यहाँ समीकरण तीन और चार आ गया, तो समीकरण तीन और चार में देखेंगे यहाँ सिक्स एक्स है, यहाँ भी सिक्स एक्स है, लेकिन ये प्लस में है, ये भी प्लस में है, नहीं कटेगा। अगर इसको घटा देने से एक प्लस हो जाएगा, दूसरा माइनस, एक प्लस और एक माइनस जब हो जाएगा तो आराम से ये कट जाएगा। तो चलिए आगे समीकरण तीन में से चार को घटाते हैं। यहाँ जब समीकरण तीन और चार को जब सॉल्व करेंगे तो यहाँ क्या लिखेंगे, समीकरण, यहाँ लिखेंगे समीकरण तीन और समीकरण चार को घटाने पर, यानी समीकरण तीन में से चार को घटाएंगे, क्या लिख दिया समीकरण तीन और समीकरण चार को घटाने पर, घटाने पर क्या हो जाएगा, ऊपर समीकरण तीन लिख लेते हैं, six x plus four y बराबर ट्वेंटी टू हो गया, ठीक। अब नीचे समीकरण क्या है, चौथा, चौथा समीकरण है सिक्स एक्स प्लस नौ वाई बराबर ट्वेल्व यानी बारह, ठीक। अब यहाँ क्या लिखे हैं, घटाने पर, घटाने पर लिखे हैं तो इसको घटाएंगे। घटाने के लिए क्या करते हैं, यहाँ प्लस में है तो यहाँ माइनस में हो जाएगा, यहाँ भी प्लस है तो यहाँ भी ये माइनस हो जाएगा, यहाँ भी प्लस है यहाँ माइनस हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ क्या करेंगे, यहाँ सिक्स एक्स प्लस में है, यहाँ सिक्स एक्स माइनस में, ये दोनों कट गया, ठीक। अब यहाँ आगे देखिए तो क्या करेंगे, नौ वाई में से चार वाई को घटाएंगे, कितना हो जाएगा, फाइव वाई हो जाएगा, और बड़ा अंक में माइनस का चिन्ह है तो यहाँ माइनस लगा देंगे, ठीक। अब आगे करेंगे क्या, बाईस में से बारह को घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, ठीक। अब y बराबर क्या हो जाएगा, माइनस दस बटा पाँच हो जाएगा, क्योंकि पाँच इधर गुना में था, जब बराबर के उस साइड भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, भाग में हो जाएगा। तो चलिए अब इसको काटेंगे, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस हो गया, ठीक। अब y का वैल्यू यहाँ क्या निकल कर आ गया, y बराबर माइनस टू आ गया, ठीक। Y बराबर कितना आ गया, माइनस टू आ गया। अब यहाँ जब y का वैल्यू आ गया माइनस दो, तो y का वैल्यू समीकरण एक या समीकरण दो में रखेंगे तो x का वैल्यू वहाँ से निकल आएगा। तो चलिए यहाँ लिखेंगे y का मान समीकरण, लिखेंगे y का मान समीकरण एक में हम रखते हैं, ठीक, समीकरण एक में रखने पर, ठीक, यहाँ लिख देंगे कि y का मान समीकरण एक में रखने पर। तो समीकरण एक क्या था, three x plus two y बराबर ग्यारह था। अब y के जगह पर क्या रखेंगे, माइनस दो रखेंगे, क्योंकि y का वैल्यू माइनस दो है। तो यहाँ क्या हो जाएगा, थ्री एक्स प्लस दो y के जगह पर रखेंगे माइनस दो, ठीक, बराबर ग्यारह हो जाएगा। अब आगे इसको सॉल्व करेंगे, थ्री एक्स हो गया, ठीक, प्लस है, प्लस में जब माइनस से गुना करेंगे तो माइनस हो जाएगा, दो में दो से गुना करेंगे तो चार हो जाएगा, ठीक, बराबर ग्यारह हो गया। अब आगे इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री एक्स बराबर इधर माइनस में फोर है यानी माइनस में चार है, जब बराबर के उस साइड भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस चार हो जाएगा, ठीक। अब इसको आगे सॉल्व करेंगे, यहाँ थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ग्यारह चार पंद्रह हो जाएगा, ठीक। अब जब x बराबर लिखेंगे तो पंद्रह इधर तीन गुना में है, x के साथ गुना में, इधर जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा यानी भाग में हो जाएगा। तो अब काटेंगे, तीन एकम तीन, तीन पचे पंद्रह, तो x का वैल्यू क्या निकल कर आ गया, पाँच आ गया, ठीक। और y का वैल्यू कितना था, Y बराबर माइनस दो था, ठीक, यही इसका आंसर हो जाएगा। X का वैल्यू निकल कर आ गया पाँच और y का माइनस दो आ गया, ठीक। तो चलिए इस समीकरण को विलोपन विधि से हल करना सिखा दिए हैं। आई होप कि इस वीडियो में आप लोग अच्छे से समझे होंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। Thank you.